हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम class 5th के सब्जेक्ट आर्ट एंड क्राफ्ट की वीक नंबर 26 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है हाउस। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। Follow the steps given below carefully to draw a beautiful picture of house. बच्चों यहाँ पर आपको हाउस की सुंदर सी पिक्चर ड्रॉ करने के लिए दिए गए स्टेप्स को फॉलो करना है। तो बच्चों सबसे पहले आप इस तरीके से डिजाइन बनाएंगे। यहाँ पर टू वर्टिकल लाइन खींचेंगे, फिर बच्चों नीचे के सिरे यहाँ पर हॉरिजेंटल लाइन खींचकर मिला देंगे। फिर बच्चों आप देख सकते हैं हाफ ट्रायंगल बनाएंगे ऊपर की तरफ से। फिर बच्चों यहाँ पर आगे की शेप बनाएंगे इस तरीके से, दो लाइन खींचेंगे। फिर बच्चों नेक्स्ट में आप इस तरीके से नीचे से नीचे का पार्ट बनाएंगे हाउस का। फिर बच्चों यहाँ पर ये विंडो है, विंडो बनाएंगे, डोर बनाएंगे। और बच्चों इस तरीके से नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर विंडो है, इसे बनाएंगे और आपके घर की पिक्चर बनकर तैयार हो जाएगी। आप बच्चों उसके बाद इस तरीके से इसमें सुंदर से रंग भरेंगे। मेकिंग अ पेपर विंडमिल। बच्चों आप पेपर की विंडमिल बनाएंगे, it means पवन चक्की आप पेपर से बनाएंगे। Activity for celebration on the occasion of 75 years of independence of India. Calligraphy. बच्चों यहाँ पर आपको कैलीग्राफी करनी है। It mean it means आप अलग अलग हैंड राइटिंग में लिखेंगे। आप देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पर भारत लिखा हुआ है, ये बच्चों अलग हैंड राइटिंग में है और ये जो है अलग हैंड राइटिंग में है। ऐसे ही बच्चों यहाँ देख सकते हैं यहाँ ये डिफरेंट है और यहाँ पर ये हिंदी में डिफरेंट है। तो बच्चों आप इस तरीके से कैलीग्राफी करेंगे। संस्कारशाला, नॉलेज इज पावर, ज्ञान शक्ति है। इंफॉर्मेशन इज लिबरेटिंग, सूचना ही स्वतंत्रता है। इट मीन्स जानकारी ही स्वतंत्रता है। Education is the premise of progress in every society and in every family. प्रत्येक परिवार और समाज में शिक्षा प्रगति का आधार है। किसने कहा है? कॉफी अन्नान ने। फूड एंड ड्रिंक में आज आप क्या लेंगे? गुआवा, टमाटो सूप, अमरूद और टमाटर का soup, carrot and radish salad, गाजर और मूली की सलाद आदि लेंगे। Activity, draw the picture of the national symbols. आप बच्चों अपने राष्ट्रीय प्रतीकों की पिक्चर्स ड्रॉ करेंगे। गेम में आज आप खेलेंगे badminton. Daily routine, include the following habits in your daily routine. दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे। Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day. दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली। रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर। पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet. और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस। अपने चेहरे को छूने से बचें।
And wash your hands frequently और अपने हाथों को नियमित रूप से धोएं। Complete your homework on time और अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। टीकाकरण के बाद भी सावधानी क्यों ज़रूरी है? क्योंकि कोविड नाइन्टीन टीकाकरण के बाद भी किसी को भी हो सकता है, इसीलिए आपको क्या करना है? मास्क ढंग से लगाएं, हाथों को नियमित रूप से धोएं और सैनिटाइज करें, सुरक्षित दूरी बनाएं। टीकाकरण के बाद भी सावधानी ज़रूरी है। मास्क पहनेंगे सभी, खिड़कियों को खुली रखें जिससे ऑक्सीजन का स्तर सही रहे। अपनी कोहनी में खांसना या छींकना, जब छींक आए आपको तो बच्चों आप कोहनी को इस तरीके से मोड़कर ढक लें। अपने हाथों को साफ रखें, उचित दूरी का पालन करें। सर्दी, फ्लू और दस्त जैसी अन्य बीमारियों के प्रसार को कम करने के लिए, नए वेरिएंट को रोकने के लिए, संचरण की श्रृंखला को तोड़ने के लिए, अपने परिजनों को स्वस्थ रखने के लिए अधिकतम सुरक्षा विकसित करने में कई सप्ताह लगते हैं। कोई टीकाकरण सौ परसेंट प्रभावी नहीं है। अभी भी कोविड नाइन्टीन होने की संभावना है। पानी से पैदा होने वाली बीमारियों जैसे डेंगू, मलेरिया और चिकुनगुनिया आदि से बचने का एक ही उपाय, मच्छर पैदा ना होने दें। इसके लिए क्या करें? सप्ताह में एक बार कूलर को साफ करके सुखाएं या उसमें एक बड़ा चम्मच टेमीफॉस डीजल या पेट्रोल डालें। पानी की टंकियों व हौदियों के ढक्कन हमेशा बंद रखें। टूटे फूटे बर्तन, टायर इत्यादि खुले में ना रखें, इनमें बरसात का पानी भर सकता है और मच्छर पैदा होते हैं। घर के आसपास पानी इकट्ठा ना होने दें। चिड़ियों के पानी के बर्तन, मनी प्लांट, फ्रिज की डीफ्रॉस्ट ट्रे, फेंगसुई पौधे का पानी इत्यादि प्रतिदिन एक बार अवश्य बदलें। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.